हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे कटहल की सूखी सब्जी, जिसके लिए ये देखिए दो किलो का बड़ा सा बढ़िया सा कटहल लिया है। और ये देखिए एकदम कच्चा होना चाहिए। कटहल की जब भी सब्जी बनाए तो एकदम कच्चा, कड़क और फ्रेश कटहल हो, तभी उसकी सब्जी बढ़िया बनती है। तो ये देखिए एकदम फ्रेश हरा छिलका है, कटहल भी पक बढ़िया सा अपने एकदम मैच्योर है और इसके बीज भी बड़े हैं और एकदम कड़क और कच्चा कटहल है। और अब अपने इसको काटते हैं। तो इसको काटने के लिए पहले तो अपनी जो नाइफ़ छुरी होती है वो एकदम धार वाली होनी चाहिए। और ये मैंने तेल ले लिया है, तो चाकू के ऊपर अपने तेल अप्लाई करते रहेंगे। तो चाकू पे और हाथ पे भी तेल लगा लें ताकि कटहल के अंदर बहुत ज़्यादा दूध होता है, तो जो हाथ और छुरी पे चिपके नहीं और तभी छुरी चलेगी भी, नहीं तो ये फंस जाएगी जो उसके अंदर के दूध की वजह से। तो ये चाकू पे बार-बार अपने को काटते टाइम तेल लगाना पड़ता है। और अपने देखिए इसको जहाँ तक हो सके स्लाइसिस में काटें, तो इससे क्या होगा कि जो छिलका निकालने में बड़ी आसानी रहेगी। और ये बीच, ये देखिए कटहल का छिलका निकाल लेते हैं। और ये जो बीच में ये नस वाला पार्ट है वो भी निकालना ज़रूरी है। तो ये देखिए बीच वाला पार्ट, और ये बिल्कुल ही अच्छे से निकालें, इसका ज़रा सा भी पार्ट अपने जो कटहल के पीसेस में लगे नहीं रहने चाहिए, नहीं तो इसके अंदर दूध वाला पार्ट होता है, रबर की तरह मुंह में घूमता रहता है, तो बहुत ही ख़राब टेस्ट आता है इसका। तो ये जहाँ तक हो सके बहुत अच्छे तरह से निकाले। और ये देखिए सारा ही कटहल मैंने काट लिया है, ये छिलका और बीच वाला नस का पार्ट निकाल दिया है। और ये इस तरह से, और अब अपने कटहल को अच्छे से धो लेते हैं तीन चार पानी से। और ये कटहल को धो के मैंने भगोने में ले लिया है और इसके अंदर कटहल डूबे उतना पानी लिया है। और इसको मैं अब उबलने के लिए रख देती हूँ। और इसको उबालने से ये देखिए दस मिनट हो गए उबलते हुए, और इसको उबालने से इसके अंदर का जो दूध होता है वो पानी में चला जाता है। तो ये एक तो इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और डाइजेशन में भी अच्छा रहता है। तो ये देखिए, और ये कटहल को अपने फिफ्टी परसेंट पकाना है, बाकी आधा अपने सब्जी के साथ सब्जी बनाएंगे तो उसमें पकेगा। और ये देखिए इसका पानी कितना दूध वाला हो गया है। और अब अपने इसके अंदर से ये कटहल निकाल लेते हैं। और ये कटहल में से ही मैं तीन तरह की सब्जियां बनाऊंगी, एक सूखी, एक रसे वाली और थोड़े ये कटहल के जो रेसे वाला पार्ट है, बीज वाला नहीं, इसको इस मैं उड़द की दाल भिगो के इसका मैं वड़ा बनाऊंगी। तो मैं एक ही कटहल में तीन चीज़। और ये देखिए इसकी सामग्री में है अपना उबला हुआ कटहल, और इसी के साथ साथ मैंने दो बड़ी प्याज काटी है बारीक, ये अदरक और लहसुन का क्रश किया हुआ पेस्ट है, हरी मिर्च है, और ये दालचीनी, तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और ये बादियान या फूल चक्री बोले, लौंग है, राई मेथी जीरा एक टीस्पून है, ये एक टीस्पून तीखी लाल मिर्च, एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च है और दो टीस्पून धनिया जीरा पाउडर है, एक टीस्पून हल्दी है, वन फोर टीस्पून हींग है, दो टेबल स्पून इसके अंदर ये अपने बेसन है, पर बेसन रसे वाली सब्ज़ी के लिए नमक और गरम मसाला। तो अपने तो बना रहे हैं सूखी सब्ज़ी, ये हांडी में ले लिया है तांबे की हांडी, गर्म होने के लिए रख दी है और इसके अंदर डाल देंगे सरसों का तेल। आप जो भी तेल खाते हो वो डाल सकते हैं। तो ये सरसों के तेल को पहले तो अच्छे से अपने गर्म होने देंगे और जैसे ही ये तेल गर्म हो जाता है तो इसके अंदर सबसे पहले अपने डाल देंगे राई मेथी जीरा और तड़के को क्रैकल होने देते हैं और इसी के साथ साथ जो खड़े मसाले थे वो भी डाल देंगे ताकि ये भी इसके साथ साथ हो जाए। और अपने मसाले ये देखिए बघार हो गया है और अब अपने डाल देते हैं ये प्याज और आँच को तेज़ ही रखेंगे और तेज़ आँच पे इसको लगातार भूनेंगे जब तक ये सुनहरा नहीं हो जाता गोल्डन ब्राउन। और ये देखिए ये अपने गोल्डन ब्राउन होने आया है। अब इसी स्टेज पे इसके अंदर मिर्ची, अदरक, लहसुन का क्रश किया हुआ पेस्ट डाल देंगे और इसको भी दो तीन मिनट साथ में पका लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से चलाते हुए फास्ट आंच पे ही और अपना ये बढ़िया सा प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो गया है, अदरक, मिर्ची, लहसुन भी सब बढ़िया सा पक गया है। और अब अपने इसके अंदर डाल देंगे ये पहले तो मिर्ची पाउडर और तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये धनिया, हल्दी, हींग गया मसाले को एक आध मिनट भूनते हैं और इसी के साथ साथ अब अपने ये जो कटहल उबाल के रखा हुआ था ये डाल देते हैं। तो ये अपना गया फिफ्टी परसेंट कुक हुआ कटहल और इसी के साथ साथ इसके अंदर डाल देंगे स्वादानुसार नमक। तो ये गया नमक और इसके अंदर इसके एक टेबल टीस्पून अपने डालेंगे काला नमक। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और डाइजेशन में भी अच्छा रहता है। और अब अपने ये आँच को तेज़ कर देंगे और ये कटहल और मसाले को अच्छे से भूनेंगे। और इसका मैं दो तरह की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ तो ये एक पार्ट में सूखी सब्ज़ी बनाऊँगी और दो पार्ट का रसे वाली सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो बस यही स्टेज पे अपने को अब ये अपने सूखी सब्ज़ी बनानी है तो ये इसको अच्छे से कर दिया है मिक्स। और इसको अब स्लो आंच पे प्रॉपर कुक होने तक पकाएँगे और लास्ट में इसमें गरम मसाला डाल देंगे। पर इसके अंदर से मैं देखिए ये थोड़ी ही एक पार्ट अपने सूखी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ और बाकी दो पार्ट की रसे वाली बना रही हूँ। तो ये इस तरह से मैंने ले लिया है और जो ये अपने बची हुई है रसे वाली बनानी है उसके अंदर ये डाल देते हैं बेसन और इसको भी अच्छे से मिक्स करके पानी डाल दे के होने देंगे ताकि ये अपनी बढ़िया सी रसे वाली सब्ज़ी बन जाएगी।
और वो साइड में उसको अपने स्लो आंच पे होने देंगे ताकि वो अपनी बन जाएगी सूखी सब्ज़ी। तो ये देखिए बढ़िया सी सूखी सब्ज़ी और ये रसे वाली सब्ज़ी बन के हो गई है रेडी। मेरी दोनों तरह की सब्ज़ियाँ। तो ये अपनी कटहल की सूखी सब्ज़ी बन के हो गई है रेडी। और जिसको सर्व करेंगे, कटहल की सूखी सब्ज़ी है, रसे वाली सब्ज़ी है, चावल है, पराठे हैं, साथ में आम है और दही, छाछ और आम का रस। तो इस तरह से ये मेरा सब्ज़ी बनके रेडी हो गया है। मेरे वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। Please like, share and follow my Facebook page. Thank you.